Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब बढ़िया होंगे, ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। और हम बहुत दिनों बाद मिल रहे हैं और आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी steroid cream के अगर आपको साइड इफ़ेक्ट्स हो रहे हैं या फिर आप steroid cream को छोड़ना चाहते हैं तो आप किस तरीके से इसको छोड़ सकते हैं, किस तरीके से इससे पीछा छुड़ा सकते हैं, तो इस बारे में हम लोग बात करेंगे। और जिनको बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट्स हो भी रहे हैं तो उसको भी हम किस तरीके से एक प्रोडक्ट के थ्रू हील कर सकते हैं, और वो प्रोडक्ट जो बहुत ज़्यादा इजीली अवेलेबल है, मतलब कोई भी इसको इजीली बाय कर सकता है, हर किसी की पहुंच में है। तो ऐसा प्रोडक्ट मैं आप लोगों के साथ आज शेयर करूंगी और इसके बहुत अमेजिंग रिज़ल्ट है। अभी मेरा रोज़ा है तो मैं बिल्कुल झूठ नहीं बोल रही हूँ, ठीक है। तो इसका बहुत अच्छा आपको रिज़ल्ट मिलेगा। पहली बात, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं, ठीक है, तो मेक श्योर आप इसे सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर दें इस वीडियो को, बिकॉज़ अब मैं रेगुलर रहूँगी, <laughs> अब मैं बिल्कुल कहीं नहीं जाऊँगी, ठीक है। नो मैटर कोई देखे ना देखे, बट मैं इस पे वीडियोस अपलोड करूँगी ही, क्योंकि ये ऐसा टॉपिक है जिसको हो सकता है मुझे ऐसा लगे अभी कोई नहीं देख रहा, पर इसकी कभी ना कभी किसी को ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी। तो इन उन लोगों के लिए ही मैं ये वीडियोस बना रही हूँ। और मेरी ये मेहनत जो है ना बिल्कुल बेकार नहीं जाएगी, क्योंकि कभी ना कभी इस पे जब लोग आते हैं उनको फ़ायदा होता है। तो इसलिए मुझे लगा कि मुझे इस पर रेगुलर रहना चाहिए और काम करते रहना चाहिए, जिससे बाकी लोगों की मदद हो सके। तो रिसेंटली अभी मैंने एक क्रीम जो है उसको यूज़ करना स्टार्ट किया, जस्ट नॉर्मल एक मॉइस्चराइज़र की तरह, ठीक है। बिल्कुल सीधी सीधी बात आपको बताऊंगी। एक थिक मॉइस्चराइज़र की मुझे ज़रूरत थी, तो मैंने इस क्रीम को जो है इस्तेमाल करना शुरू किया। मुझे इसके कोई बेनिफिट्स नहीं पता थे। उस दौरान मुझे यहाँ पे एक पिंपल हुआ, अभी भी थोड़ा सा निशान है इसका, ठीक। तो मैंने इस पिंपल को जो है जैसे पक जाता है ना, तो मैंने उसके ऊपर रेटिनॉल वगैरह लगाया, तो वहाँ से खाल उतर गई। उसके बाद वो बहुत ही ख़तरनाक से ज़ख्म टाइप बन गया और फिर जो है मुझे ऐसा लगा अब ये काला निशान छोड़ के ही जाएगा। लेकिन मैं इस पर दो तीन दिन ही मैंने ये वाली क्रीम इस्तेमाल की है और मतलब बहुत ही अमेज्ड हो गई मैं इसको देख के कि मतलब बिना निशान के जो है इतनी जल्दी से ये हील हुआ, इतनी जल्दी से ये रिकवर हुआ। तो दिस क्रीम इज़ अमेजिंग। मैं यहाँ पे बात कर रही हूँ बोरो प्लस के बारे में गाइज़। इसको बिल्कुल भी लाइटली मत लीजिएगा। अगर आप स्किन मतलब डैमेज है, मतलब बहुत ज़्यादा इरिटेशन हो रही है, खुजली हो रही है, तो सिंपली आप पानी से मुंह धो के रात को इसको लगा के सो जाइए। अगर आपको एक्ने है, खुजली है, स्किन पील हो रही है, स्किन खिंची खिंची सी है, स्किन ब्लैक भी हो रही है, तो भी कोई मसला नहीं है, आप इसको लगा के सो जाइए। और सुबह में आप नॉर्मल किसी माइल्ड क्लिनज़र से अपना फेस को वॉश करेंगे अगर आपके पास कोई माइल्ड क्लींजर नहीं है तो आप ख़रीद लीजिए, सेटाफिल ले लीजिए या और भी मार्केट में अवेलेबल है। आ, या फिर नॉर्मल आप बेबी सोप वगैरह यूज़ कर सकते हैं। बेबी सोप थोड़ा हार्श ही हो जाएगा क्योंकि सोप तो सोप होता है, लेकिन आ, आप सेटाफिल लीजिएगा, ठीक है, बेबी सोप मत लेना। सेटाफिल जो है इजी रहेगा, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे ऐसे लोग भी आते हैं जिनके पास जो है बजट नहीं होता, बिल्कुल भी नहीं होता। उनको कितना भी सस्ते से सस्ता प्रोडक्ट बता दो वो फिर भी कंप्लेन ही करते हैं कि मतलब पैसे ही नहीं है, कैसे ठीक करें। तो उनके लिए ही मैं ये क्रीम लेकर आई हूँ। आप इस अच्छा, वो लोग जो steroid cream को छोड़ना चाहते हैं, उनको डर लगता है, ये छोड़ने की कोशिश की है और उनको लगता है कि जैसे स्किन को मतलब क्रीम को इसको छोड़ेंगे तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी या बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। तो एकदम से जब स्ट्रॉन्ग आप स्टेरॉयड इस्तेमाल कर रहे हो अपने फेस के ऊपर तो उसको एकदम से छोड़ना नहीं होता है, उसको आप धीरे धीरे करके कम करेंगे, ठीक है। पहली बार छः बार लगाया आपने, ठीक है, वीक में छः बार लगाया, फिर पाँच बार, फिर चार बार, इस तरीके से धीरे धीरे उसको कम करना है। फिर एक दिन आके आप बिल्कुल उसको स्टॉप कर देंगे। इस तरीके से आपने इसको छोड़ना होता है। ये हो गया छोड़ने की बात कि आप किस तरीके से से छुटकारा पाएंगे। दूसरा, जब साइड इफ़ेक्ट्स आएंगे तो आप इस क्रीम को इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। हल्का सिंपल पानी से मुंह धो लो, नहीं है आपके पास क्लिनज़र कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपका फेस काला दिख रहा है, थोड़े दिन के लिए काला दिखा लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो बाद में ठीक हो जाएगा। पहली स्टेज पे जो स्किन आपकी बर्न हो गई है, जल गई है, इरिटेट हो गई है, उसको हील करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। उसके लिए आप इसको इस्तेमाल करो। मैं इसके लिए कुछ अच्छी सी होम रेमेडीज़ भी आपके साथ शेयर करूँगी जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत ही ईजीली जो घर में अवेलेबल होती हैं वो वाली चीज़ें। और अगर बाज़ार से भी ख़रीदनी हुई तो फिर बहुत ही सस्ती मिलेंगी, ठीक है। तो आप इस क्रीम को इस्तेमाल करो, आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेगा। जिनको भर भर के एक्ने आ रहा है गाइस, आप एक्ने पे ट्राई कर सकते हैं। मैंने अभी वैसे मतलब जो फुल्ली फेस पे एक्ने होता है, क्योंकि मेरे को जब मैंने steroid cream छोड़ी थी तो बहुत ज़्यादा मुझे एक्ने आ गए थे, तो मैंने तो आपको पता है क्या किया था, पिछली वीडियोस में आप देख सकते हो। लेकिन अगर अगर आपकी स्किन सिर्फ और सिर्फ खुजली कर रही है, इरिटेट हो रही है और एक्ने भी है, तो आप इसको लगाओ, क्योंकि स्किन जो है पहले ठीक होनी ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे जैसे स्किन हील होगी तो दाने भी निकलना बंद होंगे, रेडनेस है उसके लिए भी आप इसको इस्तेमाल करें, ठीक है। सिंपल पानी से मुंह धोना है और सुबह शाम बस इसको ही लगाना है, डायरेक्ट सनलाइट में नहीं जाना है। आ, कुछ दिनों तक अवॉइड करना है। लगभग ये 10 से 15 दिन का प्रोसेस है, ज़्यादा से ज़्यादा 20 से 25 दिन आप इसको ही फॉलो करें, आपका जो स्किन है कम्प्लीटली हील हो जाएगा। बेशक वो डार्क दिखने लगे, लेकिन आपकी जो स्किन है ना एक हेल्दी वे की तरफ जाएगी, मतलब थोड़ी सी स्वस्थ आपको नज़र आएगी। तो आप इसको करेंगे, ठीक है। आगे की इन्फॉर्मेशन मैं नेक्स्ट वीडियो में या अपकमिंग वीडियोस में आपको दूंगी। ये वीडियो आपको कैसा लगा please let me know in the comment section, और पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपकी कोई क्वेरी हो तो उसको आप कमेंट सेक्शन में लिख देना, ओके। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, love you all, take care.